लास्ट क्लास हम लोगने इफेक्टे टाइन नूम्बर पढ़ा था और उसमें एक रूल पढ़ते हैं वसमें बोलते हैं सिड्विक्स EAN रूल तो सिड्विक्स में बहुत सिंपल जी बात कहीच उसने कहा था कि इसक प्रिक्क्ATHAN पमलेग एफेक्पलैक्ष थेंध इसक प्रिक्षट कॉस्फेक्ट अप्रिक्सिजर Macht नूल भगने एफेंध नूल 9 brief 00 when I I am इפ 15e more stable this rule is mainly applicable or is mainly satisfied by metal carbonyls यानि metal plus ligand carbon monoxide मोनोकसाइड होना चाहिए और एक्जामपल लाइक एफी सी ओ हूल फाइफ लाइक एमन सी ओ हूल फाइफ यह आपके पास हो गया लेट से एन इसी ओ हूल फूर इस तरह है कि जो कॉंपलेसिंज में कार्बन मोनोकसाइड मेंनली लिगण की तरह काम करता है उनके लिए यह मेजरली एप्लीकेबल होता है बताओ इन तीनों में इफेक्टिव टूमी नमबर कितना कितना है है ना तो देखो 26 प्लस 10 36 है ना ओक्सिदिशन नमबर 0 होता है कि यह सी ओ जो है न्यूट्रल लिगण है एमन 25 बताओ एक सी ओ कितने एलेक्ट्रोन दे रहा है दो तो 5 कितने देंगे 10 तो 25 प्लस 10 35 यहां देखो निकल 28 28 प्लस 8 36 कर सकते हैं तो यहां पर एफेसी ओल 5 स्टेबल है यह भी स्टेबल है एमन स्टेबल 5 की स्टेबल रिलेटिवली क्या होगी कम होगी क्योंकि इसने अपनी नेक्स्ट नोबल गैस के बराबर एन अटेन नहीं किया है तो आप given carbonyls में stability compare कर सकते हों कि given carbonyls में कौन ज्यादा stable होगा और कौन कम stable होगा पहली बात बोले इतना समझ में आता है अब आप देखो a carbonyl having a carbonyl having electron less than the atomic number of next noble gas will have a tendency to gain electrons and thus will get reduced and can act as an oxidizing agent oxidizing agent क्या होता है जो खुद और सामने वाले को आप देखो mnco whole 5 बताओ mnco whole 5 का en कितना है 35 बताओ 36 पहुचने के लिए इसको एक electron चाहिए तो जैसे ही एक electron gain करेगा mnco whole 5 माइनस बना लेगा और इसके पास अब 36 electron हो जाएंगे तो that means इसकी electron gain करने की बहुत high tendency होगी तो एक electron gain करने के height tendency तो खुद क्या हो रहा है reduce और जो खुद reduce होता है वो सामने ले वो क्या करेगा oxidize तो इध्यान दें यहां से आपको एक और चीज़ important सीखने देखने को मिल रही है इसके अंदर अगर आप oxidation number of manganese निकालो तो वो minus 1 आएगा क्या आएगा यानि metal carbonals के अंदर metal negative oxidation state भी attain कर सकती है तो इसी तरह देखो अगर किसी के पास ज्यादा electron है तो so complex having electrons या electrons मतली को EAN greater than next noble gas will have a tendency to lose electrons and will act as a reducing agent तो अगर इसे पास next noble gas is जाद electrons है तो इस case में obviously वो electron lose करना चाहेगा EAN को attain करने के लिए जिससे मैं आप सब बोलता हूं कि मानलो मेरे पास है CO CO whole 5 CO CO whole 5 अगर कोबाल्ट का doming number 27 27 plus 10 37 जबकि EAN कितना होना चाहिए 36 यह क्या करेगा एक electron lose कर देगा यह बना लेगा CO CO whole 5 plus plus एक electron और अभी यह किस की तरह काम कर सकता है एक reducing agent की तरह although नीट में कभी पूछा नहीं गया और साइद पूछा भी नहीं जाएगा but पूछले तो पूछले कोई क्या कर सकता है जही में तो दो तीन बार पूछ चुका है कि एक चार पर एक question लिख देगा which of the following carbonyl can act as a reducing agent reducing agent कौन होता है जो खुद oxidize होता है खुद oxidize कौन होगा जो electron lose करेगा electron lose कौन करेगा जिसके वह electron जादा होंगे जादा कब होंगे जब उसका yen next noble gas से क्या आएगा जादा वहलो 36 से जादा है या 54 से जादा है या 86 से जादा है दिख लिया फिर देखें some carbonyls form dimers to attain noble gas EAN तो कुछ आपके पास carbonyls ऐसे भी होता है जो noble gas EAN को attain करने के लिए आपस में जोड़ जाता है dimers form करता है ठीक है for example आपके पास है mn co hole 5 देखो इसका EAN कितना है 35 अपना EAN 36 करने के लिए ये actually form करता है mn2 co hole 10 इसके अंदर क्या होता है ध्यान से देखना ये mn है ये mn है फिर आप draw कर लेना एक बार समझे लोगना भी समझ में नहीं आएगा आपको mn2 co hole 10 है तो देखो इस mn से 5 कार्बनेल ग्रुप्स कॉर्डिनेट बॉंड के थुरू जुड़े होता है 2, 3, 4 और 5 ऐसे इससे भी 5 co coordinate bond से जुड़े होता है दिख रहा है और ये दोनों mn आपस में क्या होता है covalent bond से जुड़े होता है इस तरह से तो आपको electron गिनना आना चाहिए आदान प्रदान बहुत अच्छे से देखें ठीक है देखो ये mn था बता mn के पास कितने electron होता है 25 कितने होता है ये कौन सा bond है coordinate bond में co जो 2 electron देगा mn के account में भी count होंगे और co के account में भी count होंगे तो देखो इस mn के पास 25 electron तो पहली थे 2 यहां से आए 2 यहां से 2 यहां से 2 यहां से 25 और 10 35 ये दोनों ने अपना एक एक electron share किया है ये एक normal covalent bond है तो दोनों के account में एक एक electron count होगा होगा नहीं होगा तो बताओ इस mn का en कितना हो गया 36 और इस mn का en भी कितना हो गया है 36 बोलो समझ में आ रहा है यह structure ncrt में दी हुई है यह आपको पता होनी चाहिए ठीक है इस इस इंपॉर्टेंट को दिकत कर लो कापी चली इसके बाद देखें ऐसा एक और कंपाउंड होता है जिसके structure आपको inside में दी हुई है which is co2 co hole 8 अब ऐसा नहीं है कि आप सब के structure एकी तरीके से बना सकते हो थोड़ा आपको इनके ओपर ध्यान भी रखना पड़ेगा तो कोबाल्ट है तो कोबाल्ट इसमें है यहां पर और बागी के तीन सीओ ग्रुप क्या करते हैं इस तरह से coordinate bond इधर बनाते हैं और तीन सीओ ग्रुप coordinate bond इधर बनाते हैं like तो में चीज क्या है टर्मिनल वाले तो coordinate bond बनाएंगे और यह वाला जो ना यह इसके बाद दो electron थे एक इधर share कर लिया एक इधर share कर लिया तो ये वाले तो आपकी कौन से bond है coordinate bond और ये वाले कौन से हैं आपके normal covalent bond तो जब आप valence electrons में contribution count करोगे coordinate bond का contribution के इतना count करोगे 2 unit का और normal covalent bond का contribution एक unit का होगा तो आप गिनो इस cobalt का atomic number कितना हो गया 27 प्लस 3 into 2 coordinate bond 2-2-2 लिख रहा हूँ उनके लिए इसलिए प्लस 1-1-1 कितना आगया ये इन 36 ज्यादा आगया सभी समझ पा रहे हैं तो ये structure आपको ध्यान रखनी होगी एक और बता रहा हूँ स्लेवस में तो नहीं है उसे हम बोलता है fe2 co whole 9 इसमें क्या होता है दो fe ऐसे जुड़ते है c o c o c o c o c o और c o और यहाँ पर 2 की जगा 3 c o क्या होता है bridge में हो कितने होते हैं ठीक है अब आप गिनो इनके लिए क्या structure है observed structure होती है e n satisfy करना होता है अब यह दोनों इनके लिए आपको धहन रखने पड़ेंगे यह तीसरा है यह actually क्या हो यहाँ पर delta bond form होता ही है जब यह sigma बन रहना है तो delta होते हैं अब रूल नहीं है कि आप कैसे कर लोगे basically आपको e n satisfy करना है तो आप जब यहाँ पर 4 co लगा होगे तर 3 लगा होगे तो सिमिट्टे भी जाएगी पस यह extra a की 3 ही है total है बहुत सारे पर अपने काम के दो दो ही है जो ncid वी दिया उनको पर ऐसे बता रहा हूँ extra एक और पर जेख आइरन कितना होगे 26 दो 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 एक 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 यह सारे तो covalent bond होगे न नॉर्मल बताओ 26 प्लस 3 इंटू 2 और प्लस 4 इंटू 1 कितना आ रहा है 36 तो इस तरह से यह अपने एन को क्या करते हैं complete करते हैं कितना आपको इन कार्बोनिल्स के वारे में पता होना चाहिए और यह आपका होता है सिड्विक्स इन रूल सिड्विक के साब से कि जो आपके सिग्रेट रूल वैसे टूली कार्बोनिल्स पर ही अप्लिकेबल होता है इसलिए आपने maximum example भी कार्बोनिल्स के ही यहाँ पर देके हैं तो कार्बोनिल अपना ये नेक्स्ट नोबल गयस के वराब लाने के लिए बहुत सारे काम कर सकता है इलेक्टरोन ले सकता है इलेक्टरोन दे सकता है या फिर वो डाइमर भी फॉर्म कर सकता है